विदेश तो मुडीती ने जद अपने बुड़े माबाप नू सड़क किनारे पीख मंगदे होए देख्या तां उस दे होश उड़ गए बुड़े माबाप दी दुख परी कहानी सिमर नू अज दो साल हो गए हन अपने माबाप नाल मिले होए उपारत तो दूर विदेश विच अपने पती दे नाल रह रही हुंदी है अज उस दे पिता दा जनम दिन है अते उ बहुत ही खुश सी कि उ अपने पिता नाल मिलेगी उनानू जनम दिन दी मुबारकबाद देवेगी उनानू सप्राइज देवेगी पर बारिश होन लग दी है अते उस दा मन उदास रहनदा है क्योंकि बारिश दी वजा नाल सारी फलाइटां लेट हो गई सी रद कर दिती गई सी पर जद कुछ देर बाद बारिश खतम हुं जद सिम्रन अपने पती दे नाल पारत दे लई निकल पेंदी है पिछले दो महिने तो ओ अपने मा आते पिता जी नाल गल नहीं कर पा रही सी पाई अते पबिनू जद वी फोन कर दीता पाई एही कहनदा मा आते पिता जी किते को मन गए हन ओ कर पर नहीं हन तू चिंता ना वो ठीक हन बस एही सुनने नू मिलदा इसी वजा नाल सिमरन होर परेशान हो गई सी वो जल्दी तो जल्दी अपने पापा नाल मिलना चाऊंदी सी अपनी मानू देखना चाऊंदी सी उन रस्ते वीच ही आउंदे समय उँ अपने पुराने ख्याला वीच अपने बचपन दी जादा वीच गवाच जांदी है किवे उँ अपने मा पिता जी दी लाडली दी सी दो पाई पैना वीच सिमरन अपने मम्मी पापा दा बहुत ख्याल रखदी बहुत ही संसकारी कुडी सी जद सिमरन दी कालज दी पड़ाई खतम हुंदी है ता उस दे मम्मी पापा ने उस दा व्या करने दा फैसला कीता आते जद मुंडे वाले सिमरन नू देखन आउंदे हन ता देगदे ही तुरंत पसंद कर लेंदे हन हुन सिमरन दा व्या तै हो जान्दा है व्या दा दिन आउंदा है व्या वी खुशी खुशी तो उमतामनाल हो जान्दा है सिम्रन दा पती सागर बहुत ही सुभा दा चंगा व्यक्ती सी व्या हुने दे बाद सिम्रन अपने सुसुराल चली जान्दी है हुन कुझ ही दिना बाद सागर दी विदेश विच नोगरी लग जान्दी है इसलई उँ विदेश चला जान्दा है उ ता अपने नाड सिम्रन नू वी ले जाना चौन्दा सी पर हुने उस दा वीजा नहीं बन पाया सी हुने कुझ समय सी इसलई सागरी कले ही विदेश चला जान्दा है जद कुछ दिन बाद सिमरंदा वीजा बन जानदा है तद उसनु अपने पती दे कोल जाना हुन्दा है अते हुँ सोच दी है कि विदेश जाने तो पहला उँ अपने मम्मी पापा नाल मिल लवे इत्ते रहंदी था उना नाल मिल लिया कर दी पर उन विदेश जाने दे बाद किते मिलना होवेगा इसोच के सिमरन अपने कार मम्मी पापा नाल मिलना आउंदी है अते उना नू देख के ही फुट फुट के रोन लग दी है जद उस दे पापा उसनू समझाओं दे हन बेटी तू चिंता क्यूं कर दी है तू राम नाल जा साध्डा ख्याल रखने दे लई तेरे पाई पाबी है ना वैसे भी असी इनने बुड़े थोड़ी ना होए हां कि असी अपना ख्याल ना रख सकिये सिमरन दे पापा सिमरन नू बहुत समझाओं दे हन अते दिलासा दिन दे हन कि अराम नाल विदेश जाए उनानू कोई तकलीफ नहीं होएगी उन सिमरन पारी मान नाल अपने मम्मी पापा तो विदा लेंदी है अते विदेश चली जांदी है सिमरन नू दो साल हो गए हन विदेश विच क्योंकि विच करोना आ गया सी इसलिए अपने देश आउना जाना नहीं हो पार रहा सी उन सिमरन बहुत खुश सी कि दो साल बाद अपने मम्मी पापा नाल मिलेगी उनानू देखेगी कंट्या दा सफर तै करने दे बाद सिमरन अपने देश अपने कार चली आउन्दी है कार आउन्दी ही सब उ सब तो पहला अपने मम्मी पापा नू लबन लगदी है अवाज लगान लगदी है पाई पाबी नू लबदी है परकार विच उसनू कोई नहीं दिखदा जदो अपने नोकर नू कैंदी है रामू ममी पापा किते हन पाई पाई बीवी दिखाई नहीं दे रहे हन सारे लोक किते गए हन क्या जद नोकर ने किया जी दीदी वड़े साहब अते बड़ी मालकिन किते बाहर को मन कुझ दिना दे लई गए हन अते छोटे मालक अते छोटी मालकिन बाबु सहब दे लई पूजा करवाउन गए हन अज जुना दा जणम दिन है ना इस सुनने दे बाद सिमरन अपने पती नू कैंदी है सागर असी वी मंदिर चाल दे हां पापा दे लई कुझ पूजा अर्चना करवा लवांगे हुन सिमरन अपने पती दे नाल मंदिर चली जांदी है पर मंदिर विच उसनू उस दे पाई पाबी किते नहीं दिख दे फिर वो सोच दी है हो सकदा है कोई दुझे मंदिर विच गए होन हुन सिमरन दे मन विच ख्याल आउंदा है की पापा दी बड़ी इच्छा सी की ओ अपने जणम दिन पर अनाथ आले विच अनाथ लुका नूँ कुझ कपडे अते कुझ गिफ्ट वंडन इसोच के ओ अपने पती नूँ इगला केंदी है उस दा पती वी इचीज दे लई त्यार हो जान्दा है अते दोन्नों बजार चले जान्दे हन बजार तो कुझ गिफ्ट अते कपडे खरिदने दे बाद अनाथ ले आऊंदे हन अते उत्थे दे लोका नूँ कपडे मिठाईया अते गिफ्ट सारी चीज जां वंड दिन दे हन अते ओ लोक सीमरन दे पापानू टेर सारी शुब कामनाए आशिरवा दिन दे हन सीमरन खुश सी क्योंकि आज उस दे पापा दा जनम दिन सी अते दुखी इस लई सी क्योंकि पापा उस दे नाल हुंते ओ खुद ये सारी चिज्जां बृद्ध अश्रम अते अनाथ लोका नू वांडे दे ता किन्ना चंगा हुंदा हुण ये सारे कम निप्टाने दे बाद सिमरन अपने पती दे नाल कर वापिस आउन लग दी है बृद्ध अश्रम दी कुझी ही दूरी पर सिमरन अपने मम्मी पापा दी चलक दिखाई दिन्दी है ओ अपने पती नू कहन दी है सागर गड़ी जरा पिछे मोड ना ता मैं हुने अपने मम्मी पापा नू देख्या ऐसा लग रिया सी जिवे ओ रोड दे किनारे बैठे हन कुझ देर पिछे आउने दे बाद सिमरन अपने मम्मी पापा नू देख दी है अते देख दी है उस दे मम्मी पापा फटे हाल वीच हन फटे पुराने कपडे पहने हन मेले कुछ ऐले कपडे पहने हन इदेख के ओ बहुत रोंदी है अते उना दे गले लग जान दी है केंदी है मम्मी पापा फटे कि में हो गया तुसी लोग इस हालत वीच क्या हो गया मेरा दिल बैठा जा रहा है दसो में नूँ ओ बेटी अपने पिता नूँ देख के जोर जोर नाड रोन लग दी है उस दा दिल चीकन लगदा है उस दी अख़ा विच तो हंजुआ दा बेटी नूँ अपने सामने देख के ओ दोनों माता पिता अपनी बेटी नाड लिपट के रोन लग दे हन सिमर ने पूछ या मा इस हालत कैसी हो गई तुसी लोग का दी तुसी लोग इत्थे किवें जद उस दी मा कहन दी है क्या दसा बेटी तेरा विया हो जाने दे बाद तेरे पापा दा वी रिटायरमेंट हो गया उँ रिटायर हो गए आते कार पर बैठ गए तेरी पापी सान्नू तान्ने सुनान लगी सान्नू बुरा पला कैन लगी आते तेरा पाई वी होली होली उस दी गल्ला विच आउन लगा आते उँ वी सान्नू रोज तान्ने सुना असी उस पर बोज बन गए अते हुँ सन्नू बोज समझन लगा तेरी पापबी तेरे पापा अते मेरे तो दिन पर काम करवाऊंदी अते खुद अपनी सेलिया दे नाल किटी पाटी विच बिजी रहंदी होन होली होली हलात बत्तर होन लगे सी बेटी तेरी पापबी ने होन सन्नू बासी पोजन खिलाना शुरू कर दिता जद सी कदी ताजा खाना ले लेंदे ता ओ देखलेंदी अते साड़े हत्ता तो खाना खोल लेया कर दी इन्नी ठांट विच सर्दी दे मोसम विच काम करने नाल अते बासी पोजन खान नाल तेरे पापबी तबेट खराब हो गई जद मैं तेरे पाई तों पैसे मंगे दवाई दे लई जद तेरे पाई ने साफ मना कर दिता अते किया मेरे उपर इन्ने सारे कर जहन अते तुसी लोग का नूँ पैसे चाहिए दे अरे बुड़ा पे विच ता थोड़ी बहुती बीमारी लागदी ही रेंदी है इस दे लई पैसे दी क्या जरूरत है इवे ही ठीक हो जाओगे तुसी लोग मेरे कोड इन्ने फाल तु पैसे नहीं हान जाओ इत्थे तो अते मेंनू परिशान ना करो बेटी तेरे पाई ने इई शब्द मेंनू कहे अते मेंनू पैसे नहीं दिते हुन किसी तरा तेरे पापा ने अपने अपनू संबाल लया फिर कुछ दिना बाद तेरे पापा नू करोना हो गया हुण इस करोणना दी हालत वीच मैं बिमार तेरे पापा नू ले लेके किते किते नहीं पटकी बेटी किते किते नहीं पटकी मेरे कोल पैसे नहीं सी मैं अपने हाथ दी सोने दी चूडियां गले दा मंगल सुतर कान दी बालियां बेच दितियां बेटी उसी जनाल मैं तेरे पापा दी दवाई दा खर्चा गीता अते ओ ठीक हो गए बीमारी दे कारण असी दोनों बोट ही कमजोर हो गए सी अते नाल ही सान्नों कोई नोकरी नहीं दे रहा सी ना ही कोई काम मिल रहा सी मजबूरी विच्छ आ के सन्नों पीख मंगनी पई बेटी इक पूत दे हुंदे होए वी असी लोक पिखारी बन गए बेटी गल सुन दे ही ओ बेटी अपने मम्मी पापानू सिन्ने नल ल जगा लेंदी है आते केंदी है पापा तुसी अपने कार चलो उत तो अड़ा कार है उस कार विच्छ तो अड़ी यादा बसियान तुसी अपनी मेनत दी कमाई नाल अपने खून पसिने नाल अपने कार नू खडा कीता है कार बनाया है तो अड़ी जगा इत्थे नहीं तो अड़े कार विच्च है, मैं भी देख दी हाँ, कौन तो नू तो अड़े कार तो कड़ दा है, उन तो अड़ी बेटी आ चुकी है, तुसी लोकानू चिंता करने दी कोई जुरूरत नहीं, यी कहन दे ही सिमरन अपने कार अपने नोकर नू फोन मिलां दी है, अते रामू नू कहन दी है, कार नू चंगे नाल साफ सुथर कर दिना मैं मम्मी पापा नू लेके आ रही है, होन कार पोंचने दे बाद सिमरन अपने मम्मी पापा दा जनम दिन बहुत चंगे नाल बनाउंदी है, सिमरन दे पती सागर ने होटल तों सिमरन दे मम्मी पापा दे मन पसंद दा खाना मगवाया सी, होन इनने दिना बाद उस माँ बाप ने इनना चंगा खाना खाया, आपनी बेटी यते दामाद दा प्यार देखके ओ माँ बाप अपने बच्चे नू गले लगा लेंदे हन, होन इनना समय होने दे बाद भी सीमरंदा पाई अते पाप भी कार वापिस नही आऊंदे हन, शाम तो रात हो जान दी है, जद जाके उस दे पाई अते पाप भी, लड़क खडाऊंदे हुए कदमा नाल कर दे अंदर आऊंदे हन, आते ओ सिमरंदे मम्मी पापा नू कार विच देखके पढ़क जान दे हन, आते कहन दे हन, तुसी लोग का दी हिम्मत कि मे मेरे कार वीच आऊने दी कौन लेके आया तुसी लोका नू इत्थे जद सिमरन कैंदी है मैं लेके आई हाँ सिमरन दा पाई बोलिया उने दे उने निकलो सड़े कारतों इस पर सिमरन वी गुसे वीच आ गई उसने किया मैं वी देख दी हाँ मेरे मम्मी पापा नू कोण उना दे कार तो कड़दा है ये मेरे माँ बाप दा कर है तो अड़ा नहीं तूसी नहीं बनाया है इस कार नू मेरे माँ बाप ने बनाया है उने वी ये कर मेरे माँ बाप दे नाम पर है तो अड़ा कुझ नहीं है इस विच आते एवी सुन लओ मम्मी पापा ने तेनू आपनी वसियत तों बेदखल कार दिता है इन्नी गल्ला हो ही रही सी की सिम्रंदी पाप भी तुरंत बोल पेंदी है तुसी लोग इस कार तो निकलो नहीं ता पहला दी तरह ही कार तों सुटवा देवांगी हुन सिम्रंदा गुसा सत्मे आसमन पर चड़ जन्दा है ओ गुसे नल लाल हो जन्दी है अते अपनी पापी नू एक जोड़दार थपड मार दी है थपड पेंदे ही उस दी पापी एक थपड वीचे ही जमीन पर गिर के तूल चटन लग दी है सिम्रंद केंदी है तुसी लोग अपनी उकात वीच आ जाओ अते हुने दे हुने अपना सारा समान अपना सारा बोर्य विस्तरा बननो अते इस कार तो निकल जाओ इस कार पर तुसी लोग का दा कोई हाक नहीं है सिम्रंदे पापा ने क्या की पूत मैं तेनू अपनी जाइदाद तो बेदेखल कर दिता है हुन मैंवी चाउंदा हां की तू मेरे कार वीच ना रहें इगला सुन दे है सिम्रंदा पाई रवी अपने पापा दे पैरा वीच गिर जान दा है माफी मंगल लगदा है कहनदा है पापा मेरे तों गलती हो गई मेंनू कार्थ तों बाहर ना कड़ो मेंनू जायदाद तों बेदखल ना करो पर उन उस पिता दा मान अपने बच्चे तो फाट चुके असी उस देख चुके सी की उस देप पूत ते नूने उना दे नाल कैसा वेवार कीता हुन उस पिता ने भी अपने बच्चे नू ठुकरा दिता अते किया मैं समझूँगा की मेरा कोई पूत नहीं है मेरी इकती ही है सिमरन ने सिम्रन ने अपने पतीनु कह कि अपने पाई पाबीनु करतो बाहर कडवा दिन्दी है उना दी सही उकात दिखाऊंदी है अते इस तरह सिम्रन दे पाई अते पाबीनु उना दे करमा दा फल मिलिया उनने जैसा किता वैसा मिलिया जैसा बिजोगे वैसा वड़ोगे उन सिमरन कुछ दिना ताक अपनी मम्मी पापा नाल रहन दी है अते जाने तो पहला अपने मा अते पिता जी नूँ कैंदी है पापा मम्मी तुसी वी साड़े नाल चलो जद सिमरन दे पापा ने किया बेटा ही मेरा कार है मैं इसनू तिनका तिनका जोड के बनाया है मैं इस कार तो किते नहीं जाऊंगा उन सिमरन आपने पिता दी जिद दे अगे हारना पैंदा है अते ओपारी मान नाल फिर आपने पती नाल विदेश मूड गई अते विदेश विच ही रहा के अपने अपनी मम्मी पापा दा हाल चाल पुछ दी ता दोस्तो उस बुड़े माबाप दे पुत अते नूने जो उना दे नाल अत्याचार किता उनानू उस दा फाल मिलिया कुस पुत अते नूने बिमारी लगने दे डारतों चुवा छुट दे डारतों करोना हो जाने दे डारतों अपने बुड़े माबाप नू करतो बे दखल कर दिता उना दे कर तो उनानू कर दिता क्या किसी नू कोई बिमारी हो जावेगी दोस्तों ता उस नू कर तो कड़ दिता जावेगा कि उस दी देख़बालाते सेवा किती जावेगी इसलई कहन्दे हन जैसा करोगे वैसा परोगे ता नवाजी स्टोरी की में लगी लाईक कमेंट करके जुरूर दसे हो